तो कैसे हो मेरे लैपटॉप वीडियो को चैनल वाला, तुम्हारा फेवरेट लैपटॉप लेके आया Asus TUF A15 Ryzen 7 वाला 4050 के साथ। और भाई बहुत मुश्किल है बोलना, hashtag respect for Puneet Superstar the lord. तो भाई tuf की डिमांड बहुत चल रही थी, इसकी नहीं 4060 वाले की जो इंटेल ट्वेल्थ जनरेशन के साथ आ रहा था, बट वो अभी अरेंज हो पाया, जल्द अरेंज होने वाला है। लेकिन उससे पहले तुम्हारे लिए tuf का थोड़ा सा तड़का ले आए हैं। tuf A15 है हमारे पास 2023 वाला Ryzen 7 processor के साथ विद 4050, और ये लैपटॉप वन लाख फाइव थाउजेंड का चल रहा है और एक लाख के आसपास 4050 वाले लैपटॉप तुम कह रहे थे भैया कर दो review, क्योंकि छह जीबी का ग्राफिक कार्ड है। तो देखते हैं कैसा इस प्राइस पॉइंट पर। और मैंने इंस्टाग्राम पर स्टोरी डाली थी इस लैपटॉप की, भाई एक सवाल इतना कॉमन था ना कि प्रेडेटर नियो के लिए जाए या फिर इसके लिए जाए। सारी चीजें कवर करेंगे इस वीडियो में, और भी बहुत सवाल थे वो भी कवर करेंगे। अभी डब्बा खोल लेते हैं और देखते हैं कैसा है लैपटॉप। तो यहाँ पे भाई ऐसा डब्बा मिल जाता है, हमारा प्यारा सुंदर सा tuf का लोगो बन रखा है यहाँ पे। और भाई साहब इसके अंदर से हमारे को स्टिकर मिल जाएंगे tuf वाले, चिपकाना अलमारी पे अपनी छाती पे। और यहाँ पे सफेद घूंघट में निकल जाता है हमारा लैपटॉप। थोड़ी बहुत पुस्तकें पुस्तकें मिल जाएंगी जिसकी हमें कोई जरूरत नहीं है। एक 240 वॉट का पावर अडाप्टर और एक हमारी मोटे वाली पावर कॉर्ड। ये मैं मोटे वाली इसलिए कह रहा था, पावर प्लग के साथ आती है, नॉर्मल वाला प्लग नहीं है, तो आपको कन्वर्टर लेना पड़ेगा अगर ये लैपटॉप बाय करते हो तो। यहाँ पे जरा सफेद चादर पे से निकाल ले खूबसूरत लैपटॉप। ओहो क्या ही बात, जबरदस्त लुक्स के साथ tuf हमारा, और अंदर सफेद चादर एक और मखमल वाली। यहाँ पे टॉप लिड हमारे को मेटल की मिल जाती है। यहाँ पे TUF gaming लिखा, इधर tuf का लोगो बन रखा, और साइड में चार कोने से थोड़ा उभरा उभरा सा टेक्सचर है। एंड यहाँ पे ऊपर हमारे को नोटिफिकेशन एलईडीज मिल जाती है जो इसकी लिड ओपन करके अंदर की तरफ भी मिल जाती है। और अंदर से पूरा का पूरा पॉलीकार्बोनेट बिल्ड है, tuf का लोगो बन रखा ट्रैक पैड के ऊपर, और राइट साइड में लिखा caution high frame rate zone. नहीं क्या मतलब बहुत ज्यादा फ्रेम रेट निकाल देगा वो तो गेम टेस्ट में पता चलेगा ना। और कीबोर्ड के ऊपर हमारे को इनटेक के वेंट्स मिल जाते हैं। और यहाँ पे पीछे से कुछ इस तरीके का लैपटॉप, यहाँ पे इनटेक के वेंट्स हैं। और क्लोजली अगर देखोगे ना तो यहाँ पे वाटर ड्रॉप्स टाइप का पैटर्न बन रखा है, और पीछे ऑरेंज ऑरेंज सा पता नहीं क्या दे रखा। पहले मुझे लग रहा था कोई बटन बटन होगा, पर पता नहीं क्या है। लेफ्ट और राइट साइड में एयर एग्जॉस्ट वेंट है और हमारे को पीछे भी एयर एग्जॉस्ट वेंट मिल जाते हैं। और इसकी जो टॉप लिड है उसमें फिंगरप्रिंट के निशान ज्यादा तो नहीं आते, बट थोड़े थोड़े आ जाते हैं। इंटीरियर में ऐसा फिंगरप्रिंट की कोई दिक्कत नहीं है, ना ही ट्रैक पैड के ऊपर ऐसा कोई इशू है। और इस लैपटॉप का वेट 2.2 केजीज है, तो फुल फ्लेजेड लैपटॉप जो 2.5 या 2.6 केजीज होते हैं उससे ये हल्का है। इन शॉर्ट प्रेडेटर नियो से अगर कंपेयर करोगे तो उससे भी हल्का है। और यहाँ पे वेट मैनेजमेंट सही है, एक हाथ से लिड इसकी ओपन हो जाती है। और यहाँ पे थोड़ा बहुत वॉबल मिलता है, ऐसा ज्यादा नहीं है। और यहाँ पे कीबोर्ड फ्लेक्स भी ना के बराबर है और टॉप लिड फ्लेक्स भी ना के बराबर है। टफ लैपटॉप है तो बिल्ड क्वालिटी टफ तो होगी ना। तकनीकी स्पेसिफिकेशन सुन लो जरा। Ryzen 7 7735HS processor के साथ ही आता है, 8 कोर 16 थ्रेड्स वाला प्रोसेसर है। और ये वाला जो प्रोसेसर है ना, ये रीब्रांडेड 6800H है। भाई एक एक टेक्निकल स्पेसिफिकेशन, कोर काउंट, हर चीज बिल्कुल सेम टू सेम है। ये बस HS वाला है तो थोड़ी कम पावर ड्रॉ करेगा, लेकिन परफॉर्मेंस लगभग 6800H वाली ही निकाल के देगा। और H और HS में जो लोग कंफ्यूज है ना, H वाले जो प्रोसेसर होते हैं वो हाई टीडीपी तक जा पाते हैं, और जो HS वाले ये थोड़े से लो पावर्ड होते हैं H वाले comparison में, 10 वॉट के आसपास कम पावर ड्रॉ करते हैं और थोड़े से ठंडे भी रहते हैं उनके comparison में। और यहाँ पे मिल जाता है RTX 4050 जो हमारा 140 वॉट टीजीपी वाला जीपीयू है, 6 जीबी वीरैम के साथ ही आता है। एंड इसके अंदर मिलती है 16 जीबी रैम डुअल चैनल में 4800 मेगाहर्ट्ज क्लॉक स्पीड वाली DDR5। और इसके अंदर आपको दो स्लॉट मिलेंगे जिसको मैक्सिमम 64 जीबी तक अपग्रेड आप कर सकते हो। ब्रांड का कहना 32 जीबी है, लेकिन हमारे गणेश भैया ने अपने कस्टमर की अपग्रेड करी थी, 64 जीबी तक अपग्रेड हो गई थी। और यहाँ पे मिलती है हमारे को 1 टीबी की जेन 4 एसएसडी जो जेन 4 वाली स्पीड दे ही नहीं रही है। रीड एंड राइट स्पीड आप देख सकते हो अपने सामने 4000 के आसपास रीड स्पीड और 1800 के आसपास राइट स्पीड। एसएसडी से मैं डिसअपॉइंटेड हूं इस प्राइस पॉइंट के हिसाब से। और यहाँ पे एसएसडी अपग्रेड करने के लिए दो स्लॉट हमारे को मिलते हैं, एक ऑक्यूपाइड मिलेगा ऑब्वियसली और एक फ्री है। मैक्सिमम टू टीबी पर स्लॉट आप अपग्रेड कर सकते हो। कंफर्म नहीं है मुझे लगता है, बाकी कंफर्म करने के लिए asus वालों को कॉल करो, उनका सर खाओ। और वाईफाई 6 एंड ब्लूटूथ वर्जन 5.3 के साथ ही आता है। और हमेशा की तरह tuf में नो एमएस ऑफिस। मेरे हिसाब से यार एमएस ऑफिस अब दे देना चाहिए, अब तो मतलब हर लैपटॉप में होना चाहिए, काम पड़ता है यार, वरना दूसरे तरीके भी हैं डालने के। एंड इसके अंदर दूसरे वेरिएंट्स भी हैं, जैसे कि Ryzen 9 4050 जिसका भी हमने रिसेंटली review किया था, वो वाली वीडियो भी देख सकते हो। और यहाँ पे 4060 वाले वेरिएंट भी है, साथ में Intel 13 जनरेशन वाले वेरिएंट भी है, और साथ में ट्वेल्थ जनरेशन के साथ 4060 भी लॉन्च करा है, जिसका review हम जल्द पोस्ट करने की कोशिश करेंगे। थोड़ा सा वक्त दो अरेंज करने में दिक्कत हो रही है। और अगर आपको अपनी लैपटॉप बाइंग में कोई दिक्कत नहीं करनी तो आप विजिट कर सकते हो Laptop Store Dehradun. जो भी देहरादून या उत्तराखंड के लोग हैं वो ये पार्ट देख सकते हैं, बाकी लोग स्किप करके आगे चले जाना, मैं टाइम स्टैम्प दे दूंगा। तो आप भी अगर अपने लिए ऐसा बढ़िया gaming laptop ढूंढ रहे हो तो लैपटॉप स्टोर विजिट कर सकते हो, जो आपको CAPRI TRADE CENTRE में मिल जाएगा। यहाँ पे सारी वैरायटी है लैपटॉप्स की, जैसे thin and light, gaming, convertible, और यहाँ पे सारे पेमेंट मोड्स भी अवेलेबल है, लाइक कैश, क्रेडिट। और अगर ज्यादा महंगा लैपटॉप लेना हो तो अपनी किडनी भी दे सकते हो आप। तो ADDRESS और कॉन्टैक्ट डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जाने से पहले कॉल या व्हाट्सएप कर लेना। अब जब स्पेसिफिकेशन वगैरह सुन ली, थोड़ी परफॉर्मेंस पे भी नजर मार लो ना। सिनेबेंच R23 के स्कोर्स देख सकते हो अपने सामने, ये हमारे गीकबेंच 6 के स्कोर्स हैं, और ये थ्री डी मार्क टाइम स्पाई के स्कोर्स हैं, और यहाँ पे पीसी मार्क 10 जो हमारा 7000 के आसपास है, और हमने ब्लेंडर बेंचमार्क भी किया 2976 के आसपास स्कोर निकल गया। तो यहाँ पे जितने भी सीपीयू वाले बेंचमार्क्स हैं, नंबर देख के पता लग गया होगा 6800H वाली ही परफॉर्मेंस है। और जो लोग सोच रहे थे प्रेडेटर नियो में 13500HX मिलता है, इसके comparison में कैसा है भाई, 13500HX ज्यादा बेटर है। अपने सामने नंबर देख लो और उससे खुद ही अंदाजा लगा लो। और वो HX सीरीज का प्रोसेसर है जो बहुत तगड़ा परफॉर्म करता है as compare to HS, ये H से भी नीचे है, और वैसे भी 6800H ही है, बस नाम बदल दिया। एंड अगर आप पहली बार लैपटॉप की वीडियो देख रहे हो, आपको नंबर वगैरह नहीं समझ में आए, तो इस लैपटॉप का आपको आइडिया दे दूं परफॉर्मेंस का। 4K लेवल की वीडियो एडिटिंग आराम से कर देता है, हमने इसके ऊपर ट्राई करा था, स्मूथ एक्सपीरियंस मिलता है। यहाँ पे आर्किटेक्चर, रेंडरिंग, मॉडलिंग वाले या कोई भी 3D वाले काम करने हैं वो इस पे आप आराम से कर सकते हो, क्योंकि 4050 है, सिक्स जीबी वीरैम वाला जीपीयू है, और ब्लेंडर बेंचमार्क का स्कोर भी 3000 के आसपास निकल के आ रहा है, जो कि अच्छा है, स्मूथ एक्सपीरियंस आपको मिलेगा। बाकी आप कॉलेज स्टूडेंट हो, आपको कोडिंग करनी है किसी भी लेवल की आराम से कर सकते हो, मल्टीटास्किंग करनी हो कोई दिक्कत नहीं है, ऑफिस वाले काम करने हो कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं है। और अगर आपको single PC gaming live streaming करनी है वो भी आप इसके ऊपर कर सकते हो, या यूट्यूब के लिए कोई और कंटेंट बनाते हो उसके थ्रू लाइव जाना है कोई एजुकेशनल पर्पस के लिए, वो भी ये काम आराम से करवा देगा। ओवरऑल परफॉर्मेंस को कंक्लूड करूं तो सारे काम ये स्मूथली करवा देगा। और वैसे आप gaming में थर्मल्स वगैरह देख लोगे, लेकिन फिर भी हमने इसके थर्मल्स को थोड़ा टेस्ट किया था। यहाँ पे सिनेबेंच R23 का थ्रॉटल टेस्ट चलाया था, 26 डिग्रीज के आसपास रूम टेम्परेचर था, उसमें इसका सीपीयू टेम्परेचर 95 डिग्रीज तक टच कर गया था। और tuf सीरीज का आपको बता दूं 95 डिग्रीज पे लॉक्ड होते हैं, उसके बाद ये थ्रॉटल करने लगते हैं। तो यहाँ पे मैं थर्मल्स कहूंगा वैसे ही है जैसे tuf के हर बार होते हैं। और एचएस सीरीज का प्रोसेसर लगाने के बाद भी वो ठंडक मेंटेन कर नहीं पाया ये 26 डिग्रीज रूम टेम्परेचर पे। बाकी अगर आप हाई एंड टास्क वगैरह करोगे तो कूलिंग पैड वगैरह लगाए करना, तो उसमें कोई दिक्कत होगी नहीं। और इसके जो फैंस है मैक्सिमम 6000 आरपीएम तक चलते हैं। और थर्मल्स थर्मल्स कर लिए, जरा गेम टेस्ट पे नजर मारो, उसमें थर्मल्स परफॉर्मेंस सारी चीजें दिख जाएंगी। उसके बाद बाकी चीजों की बात कर लेंगे। शुरुआत करते हैं सबसे पहले वैलोरेंट से, टेस्ट कर रहे हैं इसको हाई सेटिंग्स पे, और सारे गेम्स इसके नेटिव रेजोल्यूशन पे टेस्ट होंगे, यानी कि 1080p पे। और भाई जैसे कि Ryzen 7 है 7735HS, उसके अंदर हमारे को इतनी उम्मीद थी 200 से लेकर 250 एफपीएस के आसपास। और एक चीज मैं क्लियर कर दूं, जो बहुत लोगों को डाउट होता है कि भैया डिस्प्ले 144 हर्ट्ज की एफपीएस ज्यादा कैसे आ रही है, ये एफपीएस सिर्फ शोकेस है कि इतनी मशीन कैपेबल है। आप इससे ज्यादा रिफ्रेश रेट वाला मॉनिटर लगाओगे तो इतने रिफ्रेश रेट के मजे ले पाओगे। इसके ऊपर अभी फीलिंग 144 हर्ट्ज वाली ही मिल रही है। और यहाँ पे बाकी स्टैट्स आप देख सकते हो, सीपीयू में ठंडक मेंटेन्ड है क्योंकि पावर ड्रॉ काफी कम कर रहा है और जीपीयू ज्यादा कुछ ड्रॉ नहीं कर रहा है क्योंकि ये सीपीयू इंटेंसिव गेम है। Then we tested Far Cry 6 और क्वालिटी प्रीसेट रखा हमने अल्ट्रा पे एंड यहाँ पे कोई भी अपस्केलिंग मेथड हमने यूज नहीं करा। भाई 4050 है यार। एंड भाई एज एक्सपेक्टेड 1080p के अंदर हमारे को 70 टू 80 एफपीएस के आसपास मिल रहा है, जो कि काफी बढ़िया है। और यहाँ पे जैसे कि 4050 है तो कम पावर ड्रॉ करेगा लेकिन परफॉर्मेंस बढ़िया देगा और प्रॉपर 140 वॉट तक तो अब ये पहुंचेगा ही नहीं, जब पहुंचेगा तो कभी फ्यूचर वाली वीडियो में हम कवर कर देंगे। उसके बाद हमारा GTA 5 टेस्ट करा वही 1080p resolution पे और यहाँ पे सेटिंग्स रखी हमने वेरी हाई पे। और भाई यहाँ पे वेरी हाई सेटिंग्स पे हमारे को 150 160 एफपीएस के आसपास मिल गए थे और एफपीएस इससे ज्यादा भी मिल जाएंगे, लेकिन हमने जो है ना ये मॉड लगा के टेस्ट कर दिया था और मॉड में ना एफपीएस थोड़े से गिर गए थे। बाकी आप परफॉर्मेंस का अंदाजा लगा सकते हो, थर्मल्स वगैरह भी काफी डिसेंट साइड चल रहा है, ओवरऑल परफॉर्म बढ़िया कर रहा है लैपटॉप। उसके बाद सीओडी वॉरजोन 2.0 प्रीसेट रखा हमने एक्सट्रीम पे, एक तरफ डीएलएसएस ऑफ है और दूसरी तरफ डीएलएसएस क्वालिटी पे। और भाई सरप्राइजिंगली 1080p resolution पे काफी अच्छी खासी परफॉर्मेंस निकाल के देगा, लाइक 80 90 एफपीएस के आसपास डीएलएसएस ऑफ पे मिल रहा है और 90 टू 100 एफपीएस के आसपास डीएलएसएस क्वालिटी पे और प्रीसेट एक्सट्रीम है। और बाकी आप चाहो तो प्रीसेट को हाई पे, वेरी हाई पे या उससे कम पे करके खेल सकते हो क्योंकि स्पोर्ट्स गेम है, ग्राफिक्स इतना मैटर नहीं करते, एफपीएस मिलने चाहिए भाई साहब, तभी तो किल बजेंगे। और इस गेम में थोड़ा गर्मी का माहौल हो गया था, लाइक 90 डिग्री तक पहुंच गया था लैपटॉप, लेकिन हम टेस्ट भी 28 डिग्री रूम टेम्परेचर पे कर रहे हैं तो वो भी ध्यान रखना। उसके बाद टेस्ट कर रहे हैं RDR2 और सेटिंग्स रखी है फेवर क्वालिटी, यानी कि सब कुछ अल्ट्रा पे है यहाँ पे। भाई 40 50 को निचोड़ देंगे पूरा। एक तरफ डीएलएसएस ऑफ रखा है और दूसरी तरफ रखा है डीएलएसएस क्वालिटी पे। और भाई यहाँ पे भी फ्रेम रेट बढ़िया निकाल के देगा यार, 60 टू 70 एफपीएस हमारे को भाई फेवर क्वालिटी पे, लाइक सब कुछ एक्सट्रीम पे। एंड यहाँ पे जीपीयू अपनी वॉटेज पुश करता हुआ मैक्सिमम 80 टू 90 वॉट तक जा चुका है और सीपीयू में गर्माहट पैदा हो गई है थोड़ी सी क्योंकि 50 वॉट तक पावर ड्रॉ कर रहा है। तो आप इससे tuf के थर्मल्स का अंदाजा लगा सकते हो। यहीं पे हमारा Acer Predator Neo 60 70 watt तक सीपीयू पावर ड्रॉ में भी भाई साहब अंडर 80 डिग्री टेम्परेचर रखता है। तो यहाँ पे tuf के टेम्परेचर हमारे को डिसेंट साइड ही मिलेंगे, बहुत ज्यादा अच्छे नहीं कह सकते। उसके बाद स्पाइडरमैन मुरली भैया हमारे वेरी हाई प्रीसेट पे टेस्ट कर रहे हैं। फ्रेम जनरेशन मिलता है इसके अंदर क्योंकि डीएलएसएस 3 का सपोर्ट है। एक तरफ फ्रेम जनरेशन ऑफ है, दूसरी तरफ क्वालिटी पे, और रे ट्रेसिंग ऑन नहीं रखी हमने शुरू में। एंड भाई फ्रेम रेट यहाँ पे बढ़िया निकाल के देगा। 40 50 की परफॉर्मेंस आप पहचान गए होगे, इतने सारे लैपटॉप हमने review कर दिए। 70 टू 80 एफपीएस मिल रहा है आराम से बढ़िया, जो खेलने लायक होते हैं। बाकी फ्रेम जनरेशन लगा लोगे तो और एफपीएस ले लो 100 से ऊपर, जिसमें तो पूरा स्मूथ एक्सपीरियंस आपको मिल जाएगा। फिर मुझे लगा स्मूथनेस ज्यादा नहीं हो रही, चलो रे ट्रेसिंग को हाई पे रख लेते हैं। बाकी सेटिंग्स दोनों सेम ही है। और यहाँ पे रे ट्रेसिंग लगाते हैं 50 60 एफपीएस के आसपास आ गए हमारे वेरी हाई सेटिंग्स पे। और वहीं पे जब हमने फ्रेम जनरेशन लगाया तो 30 35 एफपीएस का बूस्ट मिला, 80 90 तक पहुंच गया था। ओवरऑल देखा जाए तो लैपटॉप की परफॉर्मेंस बढ़िया है। Then last game in the list हमारा साइबरपंक जान निकालने वाला अल्ट्रा प्रीसेट पे, और इसके अंदर भी हमारे को फ्रेम जनरेशन मिलता है, एक तरफ ऑफ है दूसरी तरफ क्वालिटी पे रखा है। और एफपीएस का गैप देखो, 80 90 एफपीएस मिल रहा है हमारे को डीएलएसएस ऑफ पे, वहीं पे जहां पे क्वालिटी पे रखा है 120 के आसपास, 110 120। तो भाई यहां देख के लगता है कि 4000 सीरीज के जीपीयू में पैसे लगा देने चाहिए, मतलब फायदा तो मिल ही रहा है ना, भले ही वॉटेज पुश करे ना करे परफॉर्मेंस तो मिल ही रही है। उसके बाद मैंने सोचा चलो रे ट्रेसिंग पे भी टेस्ट कर लेते हैं। रे ट्रेसिंग रखी हमने ऑन अल्ट्रा पे, प्रीसेट हमारा अल्ट्रा है और वही डीएलएसएस का सीन अपने सामने आप देख ही सकते हो। एंड यहाँ पे भी भाई हमारे को 70 टू 80 एफपीएस मिल गए फ्रेम जनरेशन के साथ, और उसके बिना भी आप देख लो 40 45 एफपीएस मिल रहे हैं जो कि प्लेबल होते हैं, यानी कि जो 4050 है ना भाई अच्छा खासा जीपीयू है अगर आपको gaming करनी है अल्ट्रा प्रीसेट पे ट्रिपल ए टाइटल्स। और इस लैपटॉप में फुल साइज का कीबोर्ड मिल जाता है, नमपैड इंक्लूडेड है, WASD हाईलाइटेड है और ये हमारा सिंगल जोन वाला आरजीबी कीबोर्ड है, यानी कि एक बारी में एक ही लाइट जलती है इसके अंदर। और डिफरेंट डिफरेंट इफेक्ट्स है जो आप इसके आर्मरी क्रेट सॉफ्टवेयर से चेंज कर सकते हो। और कीबोर्ड के ऊपर चार डेडिकेटेड कीज भी हैं for mute, unmute, volume and Armoury Crate. ये गेमर्स के लिए काफी काम आ जाती है। और जो ट्रैक पैड है उसका साइज मेरे को सही लगा, चलाने में स्मूथ है, मल्टी जेस्चर को सपोर्ट करता है, फुली क्लिकेबल वाला है। और यहाँ पे लेफ्ट साइड में पावर इनपुट का पोर्ट मिलता है, RJ45 LAN port, HDMI 2.1 का पोर्ट मिलता है एंड HDMI से डिस्प्ले आउटपुट लोगे तो जीपीयू से आउटपुट मिलेगा, तो बेटर परफॉर्मेंस मिलेगी ऑन एक्सटर्नल मॉनिटर। और यहाँ पे मिलते हैं दो टाइप सी पोर्ट, एक यूएसबी 4 वाला है जो डिस्प्ले पोर्ट 1.4 को भी सपोर्ट करता है, यानी कि इससे भी आप डिस्प्ले आउटपुट ले सकते हो, लेकिन इस केस में आईजीपीयू से आउटपुट मिलेगा, यानी कि AMD Radeon से, RTX से नहीं। और बहुत लोगों को कंफ्यूजन है ना थंडरबोल्ट 4 पोर्ट या यूएसबी 4 डिफरेंस क्या है, सेम स्पेसिफिकेशन है, नाम अलग अलग है। थंडरबोल्ट इंटेल वालों ने अपने नाम पे पेटेंट करा रखा है, हम नहीं देंगे, AMD वाले कह रहे हम यूएसबी 4 लिखवा देंगे। <laughs> और जो दूसरा टाइप सी पोर्ट है वो है यूएसबी 3.2 जेन 2, और ये वाला टाइप सी पोर्ट भी डिस्प्ले आउटपुट का सपोर्ट करता है, लेकिन ईजीपीयू से, यानी कि RTX 4050। और ये वाला type C port 100 watt power delivery को भी सपोर्ट करता है, तो इसका भारी भरकम चार्जर ना उठाना हो तो छोटा पीडी वाला चार्जर लेके घूम सकते हो और 100 वॉट से आप इसको चला सकते हो, लाइक प्रोडक्टिविटी करनी हो, इवन आप gaming भी कर सकते हो, उसके ऊपर ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। और एक यहाँ पे USB 3.2 Gen 1 type A port और एक हेडफोन माइक जैक का कॉम्बो, और राइट साइड में आपको एक केंसिंगटन लॉक मिल जाएगा और साथ में USB 3.2 Gen 1 type A port. तो भाई मेरे हिसाब से पोर्ट्स के मामले में तो कोई डिसअपॉइंटमेंट नहीं है, अच्छे खासे भरपूर पोर्ट्स मिलते हैं। और पोर्ट से तो डिस्प्ले आउटपुट बता दिया, इंटरनल डिस्प्ले का क्या हिसाब किताब है भाई, मक स्विच के साथ आता है, लेटेस्ट 2023 लैपटॉप है तो मक स्विच मिलेगा। यहाँ पे हमारे को आर्मरी क्रेट सॉफ्टवेयर में जीपीयू मोड करके मिलता है, जिसमें हमारे को ऑप्टिमाइज्ड इको मोड, स्टैंडर्ड और अल्टीमेट मिलता है। अल्टीमेट के ऊपर इसकी इंटरनल डिस्प्ले का आउटपुट RTX 4050 से मिलेगा, तो अगर इंटरनल डिस्प्ले पे भी gaming करोगे तो एफपीएस में कोई गिरावट नहीं मिलेगी आपको। इसके अंदर हमारे को मिलती है 15.6 इंच की फुल एचडी यानी कि 1080p वाली 16:9 वाली डिस्प्ले, एंटी ग्लेयर वाली डिस्प्ले हमारे को मिलेगी, आईपीएस लेवल वाला पैनल है, 100% एसआरजीबी है, 144 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है और यहाँ पे एडेप्टिव सिंक और एनवीडिया जी सिंक का भी सपोर्ट मिलता है। और यहाँ पे ब्राइटनेस अच्छी नहीं दी, 250 निट्स की ब्राइटनेस दी है, जो कि मेरे को डिसअपॉइंटमेंट लगी। 300 निट्स कम से कम होनी चाहिए थी। एक लाख पांच हजार का लैपटॉप है भाई, प्रीडेटर नियो में 400 निट्स की ब्राइटनेस है, तो 300-400 तो देनी चाहिए थी। फिर भी डिस्प्ले को और कंक्लूड करूं तो यहाँ पे कलर एक्यूरेसी वाले आप टास्क कर सकते हो, ब्राइटनेस थोड़ी सी आपको कम महसूस होगी, लेकिन डिस्प्ले कलर एक्यूरेट है। और अगर आप मल्टीमीडिया कंटेंट देखते हो जैसे यूट्यूब वगैरह हो गया, ओटीटी वगैरह हो गया, उसमें भी कलर्स वगैरह हमारे को अच्छे दिखा देती है ये। और ये कुछ ऐसा इसका वेबकैम टेस्ट है, 120p वाला वेबकैम मिलता है जिसकी क्वालिटी भी ठीक ठाक ही है, ज्यादा अच्छी नहीं है और ज्यादा बेकार भी नहीं कह सकते। माइक इसी का यूज हो रहा है, माइक की क्वालिटी आप अपने आप जज करो।
ਨੀਵੀਂ ਜੀ ਕਰਾ ਕੇ ਬਾਈ ਇੰਚੀ ਦੇ ਪਵਾ ਕੇ।
और स्पीकर्स वैसे ही हैं जैसे लास्ट ईयर थे, दो दो वॉट वाले स्पीकर हैं, ज्यादा लाउड भी नहीं है, ज्यादा कम भी नहीं है, ठीक ठीक सी आवाज है। लेकिन हाँ एक चीज, डॉल्बी एटमॉस और हाई रेज ऑडियो का सपोर्ट आपको मिलता है, तो कोई भी आप एक्सटर्नल डिवाइस लगाओगे तो आप उसका फुल पोटेंशियल यूज कर सकते हो इस लैपटॉप के साथ। और यहाँ पे टफ सीरीज का बेस्ट पार्ट इसकी बैटरी, यहाँ पे 90 वॉट आवर की बैटरी मिलती है और बैटरी बैकअप अच्छा दे जाता है। 50% स्क्रीन ब्राइटनेस पे यूज करा और मोड मैंने इसके अंदर साइलेंट लगा दिया था, तो हमारे को 6 घंटे के आसपास बैकअप दे गया, जिसके अंदर हमने यूट्यूब वगैरह चलाया था, मल्टीटास्किंग।
वगैरह करी थी, तो बैटरी बैकअप gaming laptop के हिसाब से बढ़िया दे जाता है। तो ये था इसका पूरा review. अब जरा आपके सवाल उठा लेते हैं। सबसे पहला और सबसे बड़ा सवाल, प्रीडेटर नियो 16 जो एक लाख दस हजार का है, i five thirteen five hundred H X forty fifty या फिर ये वाला। सबसे पहले बिल्ड एंड डिजाइन, दोनों के दोनों लैपटॉप की बिल्ड अच्छी है, बस आपको प्रीडेटर 300 से 400 ग्राम हैवी मिलेगा, ये उससे थोड़ा हल्का है। Then battery 10 watt hour का डिफरेंस है जो रियल लाइफ में इतना मैटर नहीं करता। उसके बाद CPU performance obviously 13500 HX is better. Then हमारा जीपीयू जो दोनों के अंदर सेम है। उसके अलावा डिस्प्ले प्रीडेटर नियो में ज्यादा बेटर डिस्प्ले मिलती है, 1200p वाली है, उससे तो फर्क नहीं पड़ता, सिक्सटीन इज टू टेन है, ये सिक्सटीन इज टू नाइन है, लेकिन उसकी ब्राइटनेस बेटर है, 400 निट्स की ब्राइटनेस है, इसकी 250 है। वहां पे प्रीडेटर नियो बेटर है। दोनों के अंदर रैम सिक्सटीन जीबी DDR5 मिल जाती है। और बात रही पोर्ट्स की, पोर्ट्स आप अपने आप कंपेयर कर लेना, ये वीडियो देख लेना, वो वाली वीडियो देख लेना। मेनली आते हैं थर्मल्स। भाई प्रीडेटर नियो के थर्मल्स की कोई टक्कर नहीं है प्रेजेंट डेट में, जितने लैपटॉप मैं review कर चुका हूं। तो कंक्लूजन साफ है, ये वन लाख सिक्स थाउजेंड का चल रहा है आज की डेट में, चार हजार रुपए एक्स्ट्रा लगाओ, प्रीडेटर नियो ले लो। उसके बाद तुमने comparison मांगा नाइट्रो 5 से, जो आई सेवन ट्वेल्व सिक्स फिफ्टी एच के साथ थर्टी सेवेंटी टी आई वाला आता है, या फिर ये वाला। बिल्ड के मामले में ऑब्वियसली टफ बेटर है, बैटरी के मामले में ऑब्वियसली टफ बेटर है, सीपीयू परफॉर्मेंस दोनों की सेम है, बस एएमडी ज्यादा पावर एफिशिएंट है, कम पावर ड्रॉ करेगा, ज्यादा अच्छी परफॉर्मेंस निकालेगा as compare to Intel i seven twelve six fifty H. उसके बाद भाई जीपीयू, उसमें थर्टी सेवेंटी टी आई मिलता है। और मैंने ना comparison भी किया 4050 और थर्टी सेवेंटी टी आई का, राइट साइड में हमारा नाइट्रो है जो भी हमने रिसेंटली review किया था। I know comparison इतना फेयर नहीं है क्योंकि इसके अंदर DDR4 है और यहाँ पे हमारे को DDR5 मिलेगी, लेकिन भाई तुम साफ देख सकते हो नाइट्रो के अंदर हमारा 7.6 जीबी के आसपास जीपीयू यूज हो रहा है, तब भी 60 टू 70 एफपीएस निकाल के दे रहा है। और वहीं पे आप साफ देख सकते हो कि 4050 की परफॉर्मेंस ज्यादा बेटर निकल के आ रही है। तो इन दोनों लैपटॉप्स में अगर आपको कोई चूज करना है gaming के हिसाब से अगर आप देखो तो भाई 4050 बेटर है थर्टी सेवेंटी टी आई के comparison में। और साथ में DLSS 3 का सपोर्ट तो मिलेगा, ये तो भी आप रॉ परफॉर्मेंस देख रहे हो, जहां DLSS 3 लगेगा तो भाई नब्बे सौ पार एफपीएस जाएंगे। और रैम के मामले में टफ बेटर है क्योंकि इसके अंदर DDR5 है, उसके अंदर DDR4 मिलती है। पोर्ट्स आप अपने आप डिसाइड कर लेना चेक करके। और उसके बाद आती है थर्मल्स की बात, तो दोनों थर्मल्स के मामले में सेम ही थाली के चट्टे बट्टे हैं। अब ये दोनों लैपटॉप्स में कोई कहीं बेटर है तो कोई कहीं बेटर है, अपनी चॉइस के हिसाब से चूज कर सकते हो, मेरी तरफ से टाई है। एंड हमारा टफ ट्वेल्व सेवन हंड्रेड एच forty sixty जिसका मैं review नहीं कर पाया, थ्योरेटिकली थोड़ा सा आपको बता देता हूं। देखो बिल्ड क्वालिटी ऑब्वियसली दोनों टफ है, सेम टू सेम मिलेगी, बैटरी दोनों के अंदर सेम है, और प्रोसेसर के मामले में ट्वेल्व सेवन हंड्रेड एच ज्यादा बेटर है as compare to Ryzen seven double seven three five H S. लेकिन वहीं पर मुझे लगता है कि वो वाला लैपटॉप ज्यादा गर्म होगा इसके comparison में, because twelve seven hundred H ज्यादा पावर ड्रॉ करता है। Then forty sixty definitely forty sixty better है 4050 से। उसके बाद रैम इसके अंदर DDR5 है, उसमें DDR4 मिलेगी, लेकिन प्रोसेसर और जीपीयू बेटर है तो वो बैलेंस आउट कर देगी कहीं ना कहीं परफॉर्मेंस को। और पोर्ट्स यहाँ में लगभग सेम मिलेंगे दोनों लैपटॉप के अंदर। तो अगर मेरा जजमेंट लोगे आज की रेट में तो I prefer 4060 वाला टफ, लेकिन वो इससे महंगा भी है, वो एक लाख पंद्रह हजार का है, ये एक लाख पांच हजार का है, दस हजार का डिफरेंस है, लेकिन वो वैल्यू फॉर मनी है भी। उसके बाद last comparison Omen Ryzen seven sixty eight hundred H thirty seventy Ti वाला जो भी हमने review करा था, या फिर ये वाला। देखो बिल्ड क्वालिटी में ऑब्वियसली टफ बेटर है, प्रोसेसर दोनों का सेम है, रिब्रांडेड वाला सीन मैंने आपको बता ही दिया। मेनली आता है जीपीयू, जिसके बारे में तुम्हें अभी बता ही चुका हूं। 4050 ऑब्वियसली ज्यादा बेटर परफॉर्म कर रहा है as compare to thirty seventy Ti।
उसके अलावा ये लैपटॉप उसके सामने लगभग सेम सही है। मैं अगर तुम्हारी जगह होऊंगा तो मैं वो वाला ओमेन अभी प्रेफर नहीं करूंगा, उसके सामने इसको भी प्रेफर नहीं करूंगा, मैं किसी और चॉइस के लिए जाऊंगा अगर एक लाख पंद्रह हजार का बजट होगा, क्योंकि वो एक लाख पंद्रह हजार का है, तो टफ फोर्टी सिक्सटी वाली चॉइस ज्यादा बेटर रहेगी। लेकिन मैं एक चीज बता दूं, ओमेन की डिस्प्ले बेटर है, क्वाड एचडी पैनल है और कलर गैमेट भी अच्छा है इसके comparison में अगर बताऊं तो। तो मेन मेन comparison तो यही थे। और अगर बात करते हैं इस लैपटॉप के कंक्लूजन की, तो अंडर वन लाख होता तो ज्यादा बेटर ऑप्शन हो सकता था आज की रेट में। वन लाख सिक्स थाउजेंड का चल रहा है, चार हजार रुपए एक्स्ट्रा डालो, प्रीडेटर नियो के लिए जा सकते हो। लेकिन एक चीज बता दूं, इस लैपटॉप में कोई दिक्कत नहीं है, बस प्राइस महंगा है। प्राइस अगर कम होगा बाद में तो डेफिनेटली आप इसको वन लाख के आसपास कंसिडर करके चल सकते हो, उसमें बढ़िया रहेगा। बाकी बस यही था आज की वीडियो के लिए। पसंद आई हो वीडियो तो लाइक मार देना, पहली बार हो तो सब्सक्राइब कर देना। कोई क्वेश्चन, कोई क्वेरी, कोई फीडबैक, कोई सजेशन जो हो कमेंट सेक्शन में भर डालो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तक के लिए बाय।